जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, और सफलता भी उन्हें ही हासिल होती है जो अपने वक्त और हालात पे रोया नहीं करते। तो जैसा भी आपका पेपर अभी तक गया, अगर खराब गया है तो don't be under confident, और अच्छा गया तो don't be over confident. अभी भी दो पेपर बाकी है इस ग्रुप में जो कि पूरा का पूरा गेम चेंज कर सकता है। तो हार नहीं माननी और एंड तक इसमें फाइट करना है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है मयंक और इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं बात Audit का रिवीजन सीक्वेंस, किस तरह आप Audit को इफेक्टिवली revise कर सकते हो ताकि कम से कम टाइम में आप मैक्सिमम चीज को कवर कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको एग्जैक्टली मिलता है 1.5 डेज एग्जाम के ठीक पहले। अभी आप एसएफएम देके आ चुके होगे और ये वीडियो आप अप्रोक्सीमेटली पांच साढ़े पांच के बीच में देख रहे हो। तो आपके पास जो आज का हाफ डे है ना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं तो कहता हूँ 1.5 डे में जो 0.5 डे होता है ना, वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और वही गेम चेंजर होता है। आपको यही 0.5 डे को अच्छे से कवर करना है। तो कैसे क्या करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। आज आपको क्या करना है, आज आपको प्रोफेशनल एथिक्स करना है। वीडियो मेरी अवेलेबल है इसी यूट्यूब चैनल पे, तो अभी जाके इसको चेकआउट कर लेना। टू आवर्स या डेढ़ घंटे के अंदर आप उस वीडियो को इजीली खत्म कर सकते हो और बाकी टाइम आप अपने सेल्फ स्टडी को दे सकते हो प्रोफेशनल एथिक्स का, जिसमें आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, जो कि वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सॉल्व करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्रोफेशनल एथिक्स आपने किया, उसमें आपको अप्रोक्सीमेटली थ्री आवर्स लगेंगे। फिर ऐसे 500 सीरीज आप उठा लेना और उसमें वन आवर दे देना। इस तरह आप साढ़े दस से ग्यारह के बीच में आप ये दो चीज कंप्लीट कर चुके होगे आज। सोचो कितना अच्छा लीड मिल जाएगा अपने को। फिर कंपनी Audit की मेरी वीडियो अवेलेबल है, वो वीडियो देख लेना। वो वीडियो देख के फिर तुम सो जाना और सुबह उठना, सुबह पांच बजे उठना और छह बजे तक पढ़ने बैठ जाना। ये मैं मॉर्निंग वाले लोग के लिए बता रहा हूँ, नाइट वाले अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अब जैसे ही तुम सुबह उठोगे तो सुबह के दो घंटे वापस से कंपनी Audit को दोगे, रिमेनिंग कंपनी Audit पूरा खत्म कर दोगे इंक्लूडिंग कारून। उसके बाद audit committee peer review, audit report and S S seven hundred series, फिर liability, due diligence management and audit planning. मेरे हिसाब से अगर तुम इसको अच्छे से करोगे तो ये तुम्हारा सेवन ओ क्लॉक तक पूरा इजीली खत्म हो जाएगा। जब ये सेवन ओ क्लॉक तक हो जाएगा उसके बाद आपको ये ऐसे करने हैं, ये सारे ये सारे ऐसे आपको करने में तीन से चार घंटे लगेंगे, दस साढ़े दस बजे तक। और अब आप एग्जाम के ठीक एक दिन पहले ग्यारह बजे तक पहुंच चुके हो। अब क्या करना ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जो रिमेनिंग चैप्टर्स है आप वो कर लो अगर आपने ऑलरेडी किए हैं तो, और अगर ऑलरेडी नहीं किए हैं तो वापस से आ जाना इसको revise करने के लिए। बट मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि वो जो पीछे के पांच चैप्टर हैं, पीएसयू बैंक वगैरह ये सब, इसमें से एटलीस्ट दो चैप्टर आप जरूर कर लो। फिस्कल वगैरह के दो चैप्टर कर लोगे तो आपको काफी अच्छा लीड मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आपको क्या करना है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मॉर्निंग में आपको प्रोफेशनल एथिक्स करना है, कंपनी Audit करना है, एंड ये करने के बाद आपको एमसीक्यू करना है। सारे आईसीआई के हर एक एमसीक्यू देख के जाना, अगर नहीं समझ में आया तो रट्टे लगा लेना, लेकिन देख के जरूर जाना, उसको पढ़ के जरूर जाना। अगर तुम इस तरह करोगे तो तुम्हारा Audit इफेक्टिवली revise हो जाएगा एग्जाम के एक दिन पहले। मैं आप लोग को एक और ट्रिक जो बताने वाला हूँ वो एमसीक्यू से रिलेटेड, उसके लिए सेपरेट वीडियो डाल दूंगा, तो एमसीक्यू ट्रिक देख लेना, उससे तुमको एमसीक्यू सॉल्व करने में हेल्प मिल जाएगी। तो चलिए, all the very best for your exam. एकदम भी गिव अप मत करना और अच्छे से प्रिपेयर करना। अपने को ये ग्रुप निकालना है, मतलब निकालना है। चलो, all the very best, take care.